सामने आप देखिए एक दरभंगा में start-up है एक हाउसवाइफ का, जिन्होंने
लोग क्या कहेंगे, जब लोग ही मेरे बारे में सोचेंगे तो फिर हम सोच के क्या फायदा।
अच्छा वाह
कि वो भी बहू है यहाँ की, वो भी जी
हाँ अच्छा दरभंगा क्या बहू है ये स्टॉल लगाया और ससुराल से कुछ सुनने को मिला हो?
नहीं, मेरे ससुराल वाले बहुत सपोर्ट करते हैं।
अच्छा बहुत। हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो में। दरभंगा में तो वैसे आपने बहुत जगह चाय पिया होगा, लेकिन बिहार में बहुत कम ऐसा देखा होगा जगह जहां लड़की चाय बनाती है, वो भी एक हाउस वाइफ। ये सामने आप देखिए एक दरभंगा में start-up है एक हाउस वाइफ का, जिन्होंने घरों के काम के सिवाय भी अपना एक बिजनेस शुरू किया है। नाम है PTC, मतलब परी एंड टी कैफे। इनका यहाँ पे देख लीजिए ये चाय दुकान है जहाँ ये शाम सुबह चाय का स्टॉल लगाती हैं और घरों के काम के बाद ये चाय सेल करती हैं। अब इनसे ही बात करके बताएंगे कि ये ऐसा क्यों सोची और ऐसा start-up ही इनके दिमाग में क्यों आया। देखिए अभी ये फ़िलहाल कस्टमर के लिए चाय सर्व करेंगी, इनको डिस्टर्ब बाद में करेंगे, लेकिन पहले ये देख लीजिए किस तरीके से यहाँ पे, मतलब एक चीज़ तो भाई है कि हाँ हाँ यह देखिए एक चीज़ तो है कि भाई दरभंगा में अगर जहाँ भी जाइए आपको फुटपाथ पे ऐसा आपको साफ़ सुथरा वाला जगह बहुत ही कम मिलेगा जहाँ आप साफ़ सफाई के साथ चाय पी सकते हैं। बात करके इन्हीं से बताएंगे कि इन्होंने आखिर ये बिज़नेस ही क्यों चुना, क्योंकि अमूमन लड़कियां जो है वो इस तरीके का बिज़नेस चुनती नहीं है और इन्होंने चुना है तो इसके पीछे कोई खास रीज़न तो ज़रूर होगा। देखिए फ़िलहाल कस्टमर सब लगातार आ रहे हैं। हाँ वाह देखिए कस्टमर आ रहे हैं, और हो भी क्यों ना, क्योंकि लोग चाहते हैं कि वुमेन्स पावर को थोड़ा सा हाँ अच्छा अच्छा
पानी लीजिए, चाय पहले पीने के बाद है ना।
तो वही ना कह रहे हैं, चाय पीजिएगा इसके बाद ही ना। अच्छा ये अभी आप देख के आए हैं, कैसा लग रहा है कि हमारे घर की महिलाएं भी निकल के start-up कर रही है?
जी जी, बहुत अच्छा, ये अच्छा, बहुत अच्छा शुरुआत है।
अच्छा अच्छा स्टार्टिंग अच्छा है ना,
जी जी जी, और हर एक व्यक्ति को खुद सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहिए।
होना चाहिए। ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि अब फीमेल्स भी घर से निकल रही, फीमेल्स भी घर से निकल के इस तरीके का बिजनेस शुरू कर रही है। मैंने जब वीडियो का शुरुआत किया था तो यहाँ पे भीड़ नहीं थी, लेकिन शुरुआत करते ही भीड़ लग गई है और उम्मीद है कि इनको आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। काफ़ी लोग आपको इस साइड भी चाय पीते हुए दिख जाएंगे। लेकिन देखिए ये यहाँ यहाँ इनको टाइम तो मिले तो हम बात करें। क्या नाम हुआ मैम आपका?
परी सिंह।
परी सिंह।
जी
अच्छा, कैसे ये दिमाग में आया बिजनेस?
सर, जब मैंने जॉब करके देखा, दिल्ली में जब मैं जॉब कर रही थी तो मुझे पता चला जो मतलब जॉब करके कुछ नहीं होता, इसलिए मैंने बिजनेस करना यहाँ पे शुरू किया।
हाँ अच्छा सही ना।
जी, बिजनेस मुझे अच्छा लगा।
अच्छा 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 देखिए लगातार कस्टमर आ रहे हैं और चाय पी रहे हैं। यहाँ देखिए ये कस्टमर को सर्व करेंगी। वाह वाह देखिए,
Welcome.
हाँ कंटिन्यू रहिए आप। मतलब दिल्ली में जॉब कर रही थी आप, उसको फिर आप छोड़ के यहाँ दरभंगा शिफ्ट हुई, और दरभंगा शिफ्ट होने के बाद यही मतलब कि जाके एक टी स्टॉल लगाना है।
जी जी जी।
हाँ, तो कभी ऐसा नहीं लगा कि टी स्टॉल लगाएंगे, शादी हो गया है, क्या कहेंगे लोग फिर?
फिर वही तो बात आ गया, लोग क्या कहेंगे।
हाँ
लोग क्या कहेंगे?
अच्छा, वही वाला मतलब,
जी, ये बोर्ड लगवा दिए, लोग क्या कहेंगे? जब लोग ही मेरे बारे में सोचेंगे तो फिर हम सोच के क्या फायदा?
अच्छा वाह, मतलब
वैसे भी लोग का काम है कहना।
लोगों का काम ही है।
अच्छा देखिए भाई साहब चाय पी रहे हैं, कैसा लगा भैया चाय का?
हाँ यही है कि आप प्राइवेट नौकरी छोड़ना पड़ेगा मुझे, जॉब में कुछ रखा नहीं।
अच्छा आप भी देखिए, मतलब इनसे इंस्पायर हो रहे हैं।
हाँ हाँ।
कैसा लगा चाय आपको?
बिल्कुल, बहुत अच्छा है।
हाँ बहुत अच्छा। ये पहली बार आप देख रहे हैं कि दरभंगा में अमूमन कहीं भी ऐसा मैंने नहीं देखा कि कहीं फीमेल्स चाय बेच रही हो, और वो भी इस सड़क किनारे फुटपाथ पे।
आ, बिल्कुल, ये आप बहुत जो बातें कर रहे हैं पुरानी सोच की बात कर रहे हैं।
हाँ
स्वावलंबी बनना मेरे हिसाब से कोई गुनाह नहीं है और अपना काम करना कोई भी गुनाह नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ तो ये अपने आप को स्वावलंबी समझ रही हैं जो खुद अपना काम कर रही हैं।
नहीं, हम कह रहे थे कि हमारा सोसाइटी का ऐसा माइंडसेट है कि फीमेल्स आके फुटपाथ पे कोई start-up नहीं कर सकती है।
बिल्कुल आपने सही कहे, सोसाइटी को और समाज को तो हर एक स्थिति में कुछ ना कुछ कहना ही है।
हाँ हम्म अब हम पे डिपेंड करता है कि हम उसको किस तरीके से लें।
हर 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 एक स्थिति में कुछ कहना ही कहना है। आप टाई पहन के निकलोगे फिर भी कहेगा टाई पहन के निकला है, नहीं पहन के निकलोगे फिर भी लोग कहेंगे नहीं पहन के निकला है, ठीक है ना।
टाइप में निकला है,
तो समाज को तो किसी भी स्थिति में कुछ ना कुछ कहना ही है।
मतलब कहना है कि अब इंस्पायर्ड लोग इनसे भी हो सकते हैं, और जो कह रहे हैं कि घर बैठ के हम कुछ नहीं कर सकते, हाउस वाइफ एक नॉर्मल, तो ये एक उनके लिए एग्जाम्पल है ना।
बिल्कुल इंस्पायर, देखिए इंस्पायर आदमी खुद से होता है। अगर ये आज जब तक इनके इनके पास इनके पास आया ये सोच, ये विचार आया, तो ये जब तक खुद अपने आप से इंस्पायर नहीं हुई है, अपने आप से इंस्पायर होने के बाद ही इन्होंने ये धंधा शुरू किया है।
हम्म
ये किसी दूसरे से इंस्पायर होकर धंधा नहीं शुरू किए होंगे, ये खुद से अपने आप से पहले इंस्पायर हुए हैं, तब ये अपना धंधा शुरू किया है।
ये खुद से। देखिए तो अंकल जी ने बताया है कि खुद से इंस्पायर होइए और इस तरीके का start-up कीजिए। और इनके पास देखिए, इनके पास आपको मिल जाएगा एक आठ रुपये वाला चाय है जो साठ एम एल का मिल जाएगा, एक दस रुपये का और एक बारह रुपये का है। यहाँ पे देख लीजिए शुगर फ्री भी आप ले सकते हो, कुल्हड़ टी का बारह रुपये है। और साफ़ सफाई तो भाई है ही, साथ में जिस तरीके से लोग देख रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, वो काबिल तारीफ़ है। और लास्ट में देख लीजिए यहाँ पे एकदम चाय बना रही हैं, इनसे फिर मैं बात करूँगा कि वाह, कस्टमर को खुश रखने की पूरी कोशिश है इनके द्वारा। इस तरीके का start-up अगर दरभंगा में और हो जाए तो फिर लगता है जो हाउस वाइफ घर बैठ के सीरियल देखती हैं, वो सीरियल ना देख के इन दीदी से इंस्पायर होके वो भी start-up कुछ ना कुछ कर लेंगी।
ठीक ठीक है भाई। लोगों को भाई इस चीज़ का भी डर है कि चाय दुकान पर कहीं सिगरेट पीते ना कोई देख ले। देख लीजिए चाय का एकदम यहाँ पे मटेरियल तैयार हो रहा है। क्या सब फ्लेवर रहता है, कौन कौन सा फ्लेवर आपके चाय में?
चाय में तो सिर्फ अदरक और इलायची, घर जैसी चाय मिलेगी यहाँ पे आपको।
पूरा घर जाए शुगर फ्री, मतलब जो डायबिटीज़ के मरीज हैं उनके लिए भी।
जी, उनके लिए भी है, शुगर फ्री चाय है और चीनी वाली चाय है।
एक बार प्राइस बता दीजिए इन तीनों चाय का।
शुगर फ्री का चाय, शुगर फ्री चाय दस रुपये है और नॉर्मल जैसे साठ एम एल है उसका आठ रुपये है और अस्सी एम एल का दस रुपये है और कुल्हड़ बारह रुपये।
तो मतलब सब पंद्रह के अंदर ही है आपके पास ना?
जी
जी जी। अमूमन जो चाय मिलता है वो दस बारह रुपये, क्या अंकल वही रहता है ना?
जी जी बिल्कुल।
ट्रेन में भी हम लोग चाय पीते हैं तो दस रुपये से कम का रहता नहीं है
हाँ, दस रुपया तो अब नॉर्मल हो गया है, एवरेज।
इनके पास, जबकि आठ रुपये वाला है।
दे रहे हैं।
ये जिस साठ एम एल का ये बात कर रही है, यही हम लोग ट्रेन में जब लेते हैं तो दस रुपये मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको पूरा हाइजीन मेंटेन के साथ मिल जाएगा आठ रुपये में
जी
नहीं तो ये है क्वालिटी आपको यहाँ पे अच्छा क्वालिटी मतलब एक ही है सब चाय का, क्वांटिटी अलग है।
सब चाय का। अच्छा, क्वांटिटी अलग है बस,
जी, क्वालिटी सबका वही है और क्वांटिटी अलग।
आगे बस यही चाय की और भी इसमें कुछ एड ऑन करने वाली हैं आप?
जी नहीं, स्नैक्स रखेंगे, स्नैक्स जी, नाश्ता का।
अच्छा अच्छा, अभी इसी को आपको थोड़ा लेके चलना है ना।
जी, अभी इसी को थोड़ा लेके चल।
टाइमिंग बता दीजिए ज़रा।
टाइमिंग तो अभी दो से नौ रखते हैं, दो बजे से लेके रात के नौ बजे तक।
अच्छा, दो पर रात के नौ बजे। अच्छा, कब ये लगाई आपने?
अढ़ाई मंथ हो गया।
ढाई मंथ से। कैसा रहा कस्टमर का रिस्पॉन्स अभी तक?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा, लोग सपोर्ट कर रहे हैं,
जी, सपोर्ट यहाँ पे बहुत करें मिथिला के वासी सब, गर्ल्स हो या जेंट्स जो भी है, मतलब बच्चे बूढ़े सब चाय पीते हैं, बहुत पसंद करते
सब पसंद करते हैं। जब आप चाय स्टॉल यहाँ पे लगाई थी तो ये तो एक फुटपाथ वाला इलाका है, कोई ऐसा नगर निगम के या कोई ऐसा आदमी आके जो आप यहाँ पे लगाई हैं ये जगह आप एक अतिक्रमण कर रहे हैं धीरे धीरे, ऐसा कोई बोलने वाला?
जी। नहीं, दो दिन तीन दिन बोले आते हैं, बोलते हैं, लेकिन फिर
मतलब देखते हैं कि चलो ये मतलब।
जी बोलते हैं लड़की है कर रही है खुद से घर से बाहर निकल के, वो भी बहू है यहाँ की, वो भी साथ।
हाँ। अच्छा, दरभंगा की आप बहू है?
जी। तो जी प्रॉपर तो दरभंगा ही है ससुराल, जी जिला दरभंगा ही है।
अच्छा, प्रॉपर कहाँ की रहने वाली हैं आप? जिला दरभंगा है, जिला दरभंगा ही है। तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि स्टॉल लगाए और ससुराल से कुछ सुनने को मिला हो?
नहीं, मेरे ससुराल वाले बहुत सपोर्ट करते हैं।
अच्छा, बहुत सपोर्टिव है।
जी सपोर्ट।
अच्छा, हस्बैंड आपके क्या करते हैं?
जी हस्बैंड तो Doctor है, वो सुजान मैक्सवेल में रहते हैं तो।
अच्छा, वो Doctor हैं।
जी वो प्रैक्टिस मतलब सीख रहे हैं अभी।
अच्छा, प्रैक्टिस में अपना कहिए कि जिनकी हस्बैंड जिनका Doctor हो और उनकी वाइफ अगर आपको फुटपाथ पे अगर इस तरीके का स्टॉल लगाते दिख रहे हैं तो इसके पीछे कोई बड़ा सा कारण है।
जी
ये छोटा स्टॉल नहीं है, इनके पीछे इनका होगा कि एक बड़ा सा सोच होगा जिससे ये चाहते हैं कि आगे इसको बढ़ाए और एक छोटा सा शुरुआत करे, स्टेप बाय स्टेप ये ले, यही ना कि मतलब एक पहला शुरुआत हो जाए, इसके बाद फिर इसको आगे एक्सटेंड करना है ना।
वही दे रहे हैं जा चीनी आपको कम। जी जी।
बताइए, दोपहर दो बजे से रात के नौ बजे तक।
जी।
देखिए रात के दो बजे, रात के नौ बजे तक, दोपहर दो बजे से आपको ये लोकेशन बता दूं, ये यहाँ पे श्यामा मंदिर का ये गेट है और बगल में यूनिवर्सिटी थाना मिल जाएगा। और सामने जो आपको दिख रहा है यहाँ पे ये जो रोड जाती है ये डेनवी रोड है और इस स्टेशन रोड भी कहते हैं। इसी सेंटर पे आपको ये मिल जाएगा। इनका नाम है पीटीसी, जिसका फुल फॉर्म है परी एंड टी कैफे। दोपहर दो बजे से रात के नौ बजे आइए और ये जैसा आपको चाय लगा एक्सपीरियंस अपना शेयर कीजिएगा। बाकी दरभंगा के हैं या उसके आसपास के इलाके के हैं तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि इनको सपोर्ट कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर जो लड़कियां हैं वो घर से निकलती नहीं है इस वजह से कि लोग क्या कहेंगे, तो उसको छोड़िए और इनको देखिए ये किस तरीके से start-up की है। तो आइए दोपहर दो बजे से लेकर रात के नौ बजे तक यहीं पे इनका हाथों का चाय पीजिए। बाकी हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलेगा किसी नए वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।